नमस्कार साथना नीजस में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ नुकमा खोब रहे और रुख करते कुछ खबरों की और मुख्यमंत्री श्रिवरासी चोहान राज़िपाल अभिभाशन चर्चा के दौरान ततकालिन कमलनाथ सरकार पर जमकरपर से सियम श्रिवरासी चोहान ने कहा कि अपने 32 साल के राज़नितिक जीवन में मैंने ऐसे दिन कभी नहीं देखा कमलनाथ सियम बनते ही भाज़पा के एक-एक निताओ और अपने टार्गेट बनाते रहे कमलनाथ ने सियम रहते हुए किसानों का कर्जमाफ नहीं किया कर्जमाफी की आस में बैठे लाखो किसानों को बैंक ने डिफॉल्टर घोशित कर दिया बतादे कि सियम श्रिवरासी चोहान ने सदन की जरी किसानों को बड़ी सौका दी बहुत प्रसंदता की बात है कि आज मानी मुख्यमंत्री जी ने सदन में घोशना की जब कॉंग्रेस की सरकार आई थी और उन्होंने वचन पत्र में किसानों के साथ छलावा किया था और किसानों का करजा माफ करने की जूटी घोशना की थी 15 महीने कॉंग्रेस की सरकार रही परंग तो किसी भी किसान का करजा माफ नहीं है और उसके गफलत में बहुत सारे किसान रिंग जमा नहीं कर पाए और उन पर बहुत भार ब्याज का आगया था आज महानी मुख्यमंत्री जी ने घोशना किया है कि वो ब्याज का भार खतम किया जाएगा और उसका समायोजन भारती जनता पालिटी की सरकार गए थे उसे उना जो बसूला जा रहा था वो भी अब रोक दिया गया है और कोविट काल के जो भी हमारे गरीबों के बीजली के बिल हैं वो माननी मुख्यमंत्री जी ने पूरे खतम कर दिया यह बहुत बड़ी घोशना आज माननी मुख्यमंत्री जी ने सदन में की है मैं उ बहुत आभार व्यक्ति करता हूं विधायकों की विधायक जी भी तीन करोड रुपे कर दी है उसमें पचास लाग का स्विच शानुदार रखा गया है आज मुक्षिमंत्री जी ने अपने भाशन में भारती जनता पार्टी की जिस प्रकार की आत्म निर्वर समाज के हर वर्ग को पूरी तरह से विकास की मुक्षिधारा में जोड़ना यहीं हमारा लक्ष है